नमस्कार, आप देख रहे हैं VMR Bharat TV और मैं हूं आपके साथ ज्योतिका। आइए रुक करते हैं खबर की ओर। हमारे संवाददाता ने खास मुलाकात की क्रय विक्रय सहकारी समिति रायसिंह नगर के चेयरमैन राकेश ठोलिया से। देखिए रिपोर्ट।
समरा जी, सबसे पहले तो मैं आपको बधाई देना चाहूँगा कि बोर्ड जो बना है उसमें आपकी भी भागीदारी रही है, आपकी भी भूमिका रही है। अगर मैं शायद अनजान नहीं तो आप में सरपंच भी रहे हैं आप, और सरपंच के दौरान भी आपने शानदार तरीके से कार्य किए।
बिल्कुल।
समरा साहब, क्या कहना चाहेंगे इस जीत को लेकर व इस आने वाले समय में इलाके में विकास को लेकर?
विकास तो पहले कांग्रेस की सरकार द्वारा लगभग पिछले साढ़े चार साल से आ, सभी लोग आ, जानते हैं। और रही बात इस चुनाव की, तो हम पहले दिन से आश्वस्त थे कि ये चुनाव जो हमारे नवनियुक्त ब्लॉक अध्यक्ष ठोलिया जी जीतेंगे और सभी इनका, सभी कांग्रेस जनों का, सभी का इसमें पूरा सहयोग रहा।
बिल्कुल। अच्छा समरा जी, अब किस प्रकार से की उम्मीदें जताते हैं? हालांकि आप कांग्रेस पार्टी से बिलोंग करते हैं, राकेश जी ठोलिया नवनिर्वाचित ब्लॉक अध्यक्ष पद पर भी जो है वो काबिज है, लेकिन फिर भी किस प्रकार की उम्मीद जताते हैं? क्योंकि रायसिंह नगर जो इलाका है वो हमेशा संघर्षों का इलाका रहा है, संघर्षशील लोगों की ये धरती है और हर चीज़ के लिए संघर्ष करना पड़ता है। इस प्रकार किस प्रकार संघर्ष रहेगा?
संघर्ष तो पहले ही ठोलिया जी करते रहे, हम भी करते रहे हैं। और बाकी जो जो क्रय विक्रय का चुनाव हुआ है, जो चेयरमैन बने हैं, जो किसानों से जुड़ा हुआ मामला है, खाद और बीज की जो पहले प्रशासनिकता इतनी <clears throat> सरकार तक आपको पता है अभी पिछली बार भी बड़ी दिक्कत रही और हमारा प्रयास रहेगा जो नवनियुक्त बोर्ड है, जो चेयरमैन, इनके साथ डायरेक्टर, हम सहयोग करके किसानों को समी सभी समय पर खाद और बीज उपलब्ध कराया जा सके और जो कठिनाइयाँ नई धान मंडी में तोला तलाई की जो भी समस्या आ रही हैं उसका जल्द से जल्द निस्तारण करवाएंगे।
बिल्कुल। बहुत ज़्यादा किल्लत रही, दिक्कत रही किसानों। शुक्रिया समरा जी। तो आज हमने खास मुलाकात में बात की क्रय विक्रय सहकारी समिति के नवनिर्वाचित चेयरमैन व ब्लॉक कांग्रेस कमेटी रायसिंह नगर के अध्यक्ष राकेश जी ठोलिया से। राकेश जी ठोलिया ने कहा है कि जनता ने विश्वास जताया है, ताजपोशी की है, तो उस विश्वास पर पहले भी खरे उतरे हैं और आने वाले समय में भी खरे उतरेंगे, क्योंकि ग्राउंड से उठकर धरातल की राजनीति कर आज जनता के दिलों में इन्होंने पहचान बनाई है, तो जनता ने तभी इन पर भरोसा जताया है। और रही बात ग्राम सेवा सहकारी समितियों की, तो इन समितियों को मजबूत करने में ठोलिया जी ने कहा है कहीं कोई कमी नहीं रहेगी। मेरे सहयोगी साथी निशान के साथ रमेश मेघवाल, रायसिंह नगर।